जाबो के आरोपी सुरेश पिता खुमान सीह निवासी माता पाड़ा जोसर पैटलावत को माननीय नियाले ने आज इवन कारवास एवं पांच वर्ष की सजा के दंड से दंडित किया गया था आरोपी सुरेश केंद्रिय जेल बढ़वानी में सजा काट रहा था सुरेश को पैरोल पर छुड़ा गया था पैरोल से वापसी दिनांक 21 सांथ 2019 को होनी थी कि दुवा वापस जेल में नहीं गया और फरार हो गया और तब से ही आरोपी सुरेश फरार चल रहा है जिसके जिला बढ़वानी की पुलिस टीम काफी अरसे से तलाश कर रही थी 22 अप्रेल 2022 की शाम को मुखबिर द्वारा सुष्णा मिली की सुरेश पिता खुमान सिह ग्राम बडली पाड़ा में शम्षान घाट के पास नदी किनारे पैठा है जो की अवे दुरुप से हाल भटी महुए की कच्छी शराब तीन प्लास्टिक की केन में लेकर बैठा है जिस पर थाना पैठलावत की पुलिस टीम द्वारा त्वरितकारी वही करते हुए बड़ी ही सुझबूस से घेरा बंदी कर आरोपे शुरेश को पकरने में सफल्दा प्राप्ति की जाबवा से अरबल्ट मंडोरिया की रिपोर्ट झाल